सुप्रभात।
सुप्रभात।
सभी को नमस्कार, सभी का स्वागत भारतीय योग संस्थान वेस्ट एनक्लेव जिला से चलाई जा रही सुंदर लाइव योग कक्षा में। आज हमारे साथ हर्षिता युवा साधिका पहली बार हमारे साथ इस क्लास में सुबह के टाइम जुड़ी है। बाकी बहुत सुंदर साधना, बहुत ही बढ़िया सभी आसन। तो आइए हर्षिता के साथ शुरू करते हैं आज की सुंदर योग साधना। सर्वप्रथम सूक्ष्म क्रियाएं, दोनों पांव सामने, दोनों हाथ पीछे रखकर पंजों को अधिक से अधिक सामने की ओर ताने। इस प्रयास में घुटने ना उठें, धीरे धीरे पंजों को अपनी ओर खींचें अधिक से अधिक। पुनः एक बार सामने की ओर ताने, अपनी ओर खींचें। करते जाएं अपनी क्षमता के हिसाब से। प्रयास में कोई कमी ना हो, चेहरे पर लगातार प्रसन्नता हो। पाँव की मांसपेशियां सुंदर प्रभाव में आ रही हैं, रक्त का भ्रमण बढ़िया बन रहा है। अब दोनों पाँव को एक साथ गोलाकार घुमाएंगे, गोल गोल। पुनः ध्यान रहे घुटने दबे रहें। बड़े से बड़ा सर्कल बनाएंगे, धीरे धीरे बनाएंगे, मुस्कुराते हुए बनाएंगे। धीरे धीरे इसी प्रकार विपरीत दिशा एंटी क्लॉकवाइज करेंगे जी, करेंगे। बहुत बढ़िया बेटा, सभी करेंगे, बिना समय गंवाए करेंगे। धीरे धीरे आएंगे वापिस, दोनों पांव को आधा फीट खोल देंगे, पौना फीट खोल देंगे और दोनों पांव के अंगूठे एक साथ आसन के ऊपर लगाएंगे। फिर बाहर की ओर करेंगे, फिर अंदर की ओर करेंगे। अपनी स्पीड के हिसाब से करते जाएं। ध्यान इसमें भी रहे कि मेरे घुटने ना उठने पाएं। करिए जी, करिए। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत ही बढ़िया। आपके घुटने पर, पिंडलियों पर, थाई पर प्रभाव आ रहा है।
धीरे धीरे आएंगे वापिस, पाँव को मिलाकर पाँव को अंदर करेंगे, बाहर करेंगे, ऐसे अपने हिप से लगाएंगे। एक बार राइट पाँव, एक बार लेफ्ट पाँव। Very good. घुटने का जोड़ प्रभाव में आ रहा है जी। हाथ का सहारा लेकर करें। अब दोनों पाँव को एक साथ करेंगे। करिए जी, करिए। Very good, very good. अब वापस आ जाएंगे, पाँव को सीधा करके रिलैक्स। आंखें कोमलता से बंद, ध्यान आपका सुंदर आए हुए प्रभाव पर। अब अपने दोनों हाथों को क्लैंप करेंगे और पंजे को पकड़कर इस प्रकार सामने की ओर पाँव को तानेंगे, कोशिश करेंगे जितना संभव हो सके। Very good. ये देखिए कितनी आसानी से दूसरे पाँव को सामने तान देंगे पंजे को। ये देखिए बिल्कुल घुटना सीधा है, कितनी सहजता के साथ हर्षिता आज हमारे साथ जुड़ी हैं। धीरे धीरे आएंगे वापिस, सीधा रखते हुए वापिस आएंगे। जब तक एड़ी आसन पर लगे कोशिश करें पांव सीधा ही रहे। वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया। अब इसी क्रिया को करेंगे बाईं टांग से। पुनः मोड़ करके पकड़िए और फिर ले जाइए ऊपर और खींच दीजिए ऊपर से ऊपर। नीचे राइट पांव को भी तान के रखें, उसके घुटने को भी दबा के रखें। बहुत ही सुंदरता से खिंचाव आता है। साइटिका नाड़ी प्रभाव में समझ में आ जाए, आंखें बंद। बहुत बढ़िया। अब धीरे धीरे सीधा रखते हुए पांव को वापस लेकर आएंगे, पटकेंगे नहीं। पुनः विश्राम, आंखें बंद करके रिलैक्स। पुनः एड़ी पंजे मिलाएं। बटरफ्लाई के लिए एड़ियों को निकट ले आएं। दोनों हाथों से क्लैंप करें और मस्ती के साथ रीढ़ गर्दन सीधी करके घुटनों को ऊपर नीचे करना शुरू करें। लगातार एड़ियां शरीर के निकट रहें।
करते जाएं, करते जाएं। पद्मासन लगाने में सहायक होगी ये क्रिया। करिए जी, करिए, बहुत बढ़िया। समय से जुड़े सभी साधक, सब कोशिश करें। Very good, very good. धीरे धीरे आ जाएंगे वापस। पाँव को सीधा कर लें, रिलैक्स। एक बार फिर से पाँव को मिलाएं। अब पद्मासन लगाएंगे। राइट पाँव को मोड़कर एड़ी को नाभि के बाईं ओर स्थित करें। बाईं टांग को मोड़कर नाभि के दाईं ओर स्थित करें। दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में। बिल्कुल सहजता के साथ बैठें। मंद मंद मुस्कान, कोई हिलडुल नहीं। गहरे लंबे श्वासों का अभ्यास। मुस्कुराते हुए धीरे धीरे श्वास को छोड़ना, धीरे धीरे श्वास को भरना। दोनों ही अवस्थाओं में श्वास भरने की आवाज़ ना आए, ना छोड़ने की आवाज़ आए। मन को शांत एकाग्र होते हुए महसूस कीजिए। कितने भाग्यशाली हैं हम सब। सुबह सवेरे ईश्वर की कृपा, सुबह की समृद्ध बेला में सुंदर सामूहिक अभ्यास के लिए इकट्ठे हुए मन में संकल्प करें कि अगला एक घंटा पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी तत्परता के साथ सुंदर योगाभ्यास करेंगे, बंद आंखों में करेंगे। आइए उस प्रभु को पुकारें, उसके प्यारे नाम ओम के द्वारा तीन बार करेंगे। एक बार गायत्री मंत्र, सभी की आवाज आएगी, परिवार के साथ मिलकर बोलेंगे। भरेंगे गहरा लंबा श्वास।
तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। हे प्राण, पवित्रता और आनंद के देने वाले प्रभु, आप सर्वज्ञ और सकल जगत के उत्पादक हैं। हम आपके उस उत्तम पाप विनाशक व ज्ञान स्वरूप तेज का ध्यान करते हैं जो हमारी बुद्धियों में प्रकाशित रहता है। आप सदैव हमारी बुद्धियों में प्रकाशित रहें और हमें सत्कर्मों की ओर प्रेरित करते रहें। मुस्कुराते हुए दोनों पांव खोलें, थोड़ा सा विश्राम दें, सामान्य हो जाएं। लगातार प्रसन्नता हो, बिना सहारा लिए आसन के ऊपर खड़े हो जाएं। कोशिश करें। वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया। चलिए जी, सबसे पहले आज करेंगे ताड़ासन। दोनों पांव मिला लीजिए, आगे से अंगूठे मिला लीजिए, दोनों हाथ के क्लैंप करके सर के ऊपर रखें, हथेली का रुख आकाश की ओर। पूरी क्रिया में पंजे अपनी जगह से ना हिलें और मिले रहें। अब श्वास भरते हुए दोनों भुजाओं को एड़ियों सहित धीरे धीरे ऊपर ले चलें। करेंगे अपनी क्षमता के हिसाब से। बुजुर्ग साथी जिनसे बैलेंस ना बने वो एड़ियों को ना उठाएं। बहुत बढ़िया बेटा। लगातार कोशिश कि मेरे पूरे शरीर का वजन पांव के अंगूठे पर, उंगलियों पर आ जाए। लगातार खिंचाव बनाकर सामान्य श्वास में रुकें, सामने किसी चीज पर कंसंट्रेट करके रुकें। शरीर की 206 हड्डियां, बहत्तर हजार मांसपेशियां प्रभाव में। चेहरे पर तनिक सा भी तनाव नहीं। रुकिए रुकिए रुकिए। बहुत बढ़िया बेटा।
महसूस करें प्रभाव को। आलस्य दूर हो रहा है। खींच के रखें लगातार, रुकें रुकें, रुकने से ही लाभ होगा। धीरे धीरे आएंगे वापस, हाथ सर पर, एड़ियां आसन पर। आंख बंद करके हल्का विश्राम, इसी अवस्था में रुकें। केवल हाथों को ऊपर लेकर जाएं, पांव नहीं उठाएंगे अब की बार। और अब धीरे धीरे अपने शरीर को ट्विस्ट करेंगे राइट साइड में, पूरे शरीर को। वेरी गुड। लेकिन पंजे अपनी जगह से ना हिलें, बस भुजाएं कान से अलग ना हो, खिंचाव लगातार बना रहे। बहुत बढ़िया। कोशिश करें, कोशिश करें, कोशिश कीजिए। गर्दन साथ साथ भुजाओं के साइड में घूमेगी और महसूस कीजिए अपने कंधों पर आए हुए, रीढ़ पर आते हुए प्रभाव को। धीरे धीरे आएंगे मध्य में और अब की बार लेकर चलें लेफ्ट साइड में। बहुत बढ़िया बेटा। देखिए कितनी सहजता के साथ हमारी युवा साधिका आपके सामने इतना सुंदर डेमो। कोहनियाँ बिल्कुल सीधी हैं, घुटने बिल्कुल सीधे हैं, पंजे अपनी जगह पे जमे हुए हैं। आंख बंद करके महसूस कीजिए। धीरे धीरे आएंगे मध्य में। पुनः एक बार गहरा लंबा श्वास भरें और यहीं पर तिर्यक ताड़ासन करेंगे। एक बार भरिए श्वास और श्वास छोड़ते हुए बगल से राइट साइड में झुकेंगे, साइड से झुकेंगे, क्षमता के अनुसार झुकेंगे, त्रिकोण आसन की भांति झुकेंगे। बहुत बढ़िया बेटा। रुकें रुकें, ध्यान को लेकर जाएं नाभि के बाईं ओर। थोड़ा करें लेकिन सही करें। धीरे धीरे आएंगे मध्य में। पुनः एक बार श्वास भरें और श्वास छोड़ते हुए बगल से लेफ्ट साइड में झुकें। बहुत बढ़िया। पांव मिले रहेंगे, केवल बगल से की जाने वाली क्रिया। साइड में बड़ा अच्छा खिंचाव, लीवर आपका सुंदर प्रभाव में। धीरे धीरे आएंगे मध्य में। पुनः एक बार श्वास भरकर खींचे ऊपर और श्वास छोड़ते हुए बगल से दोनों भुजाएं नीचे लेकर आएंगे, तानते हुए लेकर आएंगे। रिलैक्स। सामान्य श्वास कर लें।
थोड़ा हाथों को पाँव को चलाएंगे, अपने घुटनों को मोड़ते हुए एड़ियों को हिप्स के साथ लगाएं, साथ में उंगलियों को खोलते रहें, बंद करते रहें। आराम भी मिलता हुआ, साथ में आपके घुटने की सुंदर एक्सरसाइज भी होती हुई। Very good. धीरे धीरे आ जाएंगे वापस। पांच बार उठक बैठक करेंगे, रोकेंगे नहीं, लेकिन क्षमता के हिसाब से बुजुर्ग साथी अगर ना हो तो ना करें, कोई और दूसरी क्रिया करें। बैठेंगे, एक, भुजाएं सामने, वापिस, दो, वापिस, तीन, वापिस, चार, वापिस, पाँच। अब थोड़ा सा रुके यहाँ पर, हल्का सा। वेरी गुड बेटा, बहुत ही प्यारा, इतने अच्छे से आप कर रहे हो। धीरे से वापिस, दोनों हाथ नीचे, रिलैक्स। पाँव में सुविधाजनक दूरी बना लें, सामान्य श्वास। आसन के अगले हिस्से पर आ जाएं, सूर्य नमस्कार करेंगे। एक तिहाई भाग आगे छोड़ दें, दो तिहाई भाग पीछे छोड़ दें। दोनों हाथ शरीर के साथ हैं। अब आंखें कोमलता से बंद करें। केवल नए साधक जिनको समझ में ना आए वो आंख खोलकर हर्षिता को देखकर अपनी स्थिति को ठीक करेंगे। पहली स्थिति में आ जाएं, प्रणाम मुद्रा। दो बार करेंगे, जल्दी जल्दी वार्म अप की तरह एक बार करेंगे रोकते हुए। भगवान सूर्य का आह्वान मंत्रोच्चारण द्वारा पहले मैं बोलूंगा, फिर आप मेरा साथ देंगे। ओम मित्राय नमः।
ॐ मित्राय नमः।
दो, तानते हुए भुजाएं ऊपर, हल्का कंधों का दबाव पीछे, कलाई बिल्कुल सीधी। तीन, कमर से आगे झुकेंगे, भुजाओं को कान के साथ रखकर, हथेलियां जमीन के पास, माथा घुटने के निकट। चार, राइट पांव पीछे।
कमर नीचे, गर्दन पीछे, पूरी हथेली आसन पर। दूसरी टांग भी लेकर जाएं, एड़ियां आसन पर, ठुड्डी कंठकूप में। आ जाएंगे पैरेलल, पूरा शरीर एक लाइन में लेकर आएं। क्रम से लगाएंगे पहले घुटने, वक्षस्थल, फोरहेड। सामान्य श्वास में रुकें, अनाहत चक्कर पर ध्यान। हथेलियों पर वजन डालते हुए आगे से धड़ को उठाएंगे, गर्दन पीछे से पीछे, घुटने मिले हुए, पांव की एड़ियां मिली हुई, चेहरे पर बिल्कुल तनाव नहीं, हर्षिता की भांति मुस्कुराते हुए रुकें। पीछे से धड़ को उठाएं, पुनः ठुड्डी कंठकूप में, एड़ी आसन पर, शरीर को वी शेप दें। राइट पांव को आगे लेकर आएं, दूसरी टांग भी आगे, घुटने सीधे, माथा घुटने के निकट। श्वास भरते हुए भुजाओं को कान के साथ ले चलें, कमर को सीधा करें, पीछे की ओर थोड़ा दबाव बनाएं। प्रणाम मुद्रा। ओम रव्ये नमः।
ॐ रवये नमः।
दो, फिर से तानिए, वेरी गुड। तीन, कमर से झुकें। चार, लेफ्ट पांव पीछे, लेफ्ट जाएगा जी। जितना पीछे पांव जाएगा अपने आप स्थिति बढ़िया बनेगी। दूसरी टांग भी लेकर जाएं, बड़ी सहजता से करें, पैरेलल आ जाएं, वेरी गुड। अष्टांग प्रणाम। कोशिश करें नाभि आसन को ना छुए, हथेलियों पर दबाव, आगे से धड़ को उठाएं, कमर को मोड़ें, पीछे पांव की स्थिति जरा भी ना बिगड़े, कंधों का प्रेशर भी पीछे, पीछे से धड़ को उठाएं, स्थिति को रिपीट करें।
लेफ्ट पांव आगे। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत ही अच्छा कर रही हो आप। दूसरी टांग भी आगे। हर बार पिछली बार से और अच्छी कोशिश हो। श्वास भरते हुए कमर को सीधा करें, तानिए ऊपर। श्वास छोड़ते हुए प्रणाम मुद्रा। दोनों हाथ नीचे, एक बार हल्का सा विश्राम दें, थोड़ा पाँव को, हाथों को रिलैक्स कर लें। एक बार सूर्य नमस्कार और करेंगे। अब की बार थोड़ा सा रोक कर करेंगे। हर स्थिति में ईश्वर का ध्यान करेंगे, बेहतर करने का प्रयास करेंगे। किसी को थकान हो गई हो वो बीच में वापस आ सकते हैं, अभी लेट सकते हैं। पुनः आ जाएं प्रणाम मुद्रा में, एड़ी मिला लें, पंजे खोल दें। पहली स्थिति में आ जाएं। ध्यान आपका आज्ञा चक्कर पर हो, जहां पर बिंदी लगाते हैं, तिलक लगाते हैं। मंद मंद मुस्कान है होठों पर, तनाव को दूर करने वाली क्रिया। ओम भास्कराय नमः।
ॐ भास्कराय नमः।
श्वास भरते हुए भुजाओं को ले चलें आकाश की ओर। कलाई को सीधा रखेंगे जी, कंधों का दबाव बनाएंगे पीछे, हल्की कमर भी मुड़ जाए। वेरी गुड बेटा। घुटनों में रत्ती भर भी खम ना आए। विशुद्धि चक्कर प्रभाव में रीढ़ का ऊपरी भाग होता है, गले के पीछे होता है। यहां पर ध्यान लगाने से गले संबंधी सारे दोष दूर। करिए करिए करिए, करने से ही लाभ होगा जी, ना देखने से होगा ना सुनने से होगा। एक बार गहरा श्वास भरें और श्वास छोड़ते हुए कमर से आगे झुकेंगे, धीरे धीरे झुकेंगे, साथ साथ पेट का संकोचन करेंगे। जिनकी उंगलियां टच हो जाएं, हथेली लगाने का प्रयास करें। मुझे पूरा विश्वास है आप सब लोग सुबह स्नान करके जुड़ते हैं, जिससे हमारा शरीर और बढ़िया आसन कर पाता है, सुकून मिलता है। मणिपुर चक्कर प्रभाव में है इस वक्त। थोड़ा सा नाभि को और अंदर सिकोड़िए, थोड़ा सा कमर को और झुकाइए।
दोनों हथेलियां आसन पर जमा कर राइट पांव को अधिकाधिक पीछे ले चलें। स्वाधिष्ठान चक्र पर ध्यान हो आपको। कुछ साधकों की अंगूठे उंगलियां खुल गई हैं, कोशिश करें हाथ के अंगूठे उंगली मिले हों। कुछ साधक गर्दन को भी थोड़ा और पीछे कर सकते हैं, गुंजाइश है अभी, करिए जी थोड़ा सा और गर्दन को झटका दिए बिना। पीछे पांव का घुटना हवा में रहे। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत ही अच्छा आप प्रदर्शन कर रही हो। दूसरी टांग भी लेकर जाएं। आज हर्षिता हमारे साथ जुड़ी हैं, अभी स्टडी कर रही हैं ये आईपी यूनिवर्सिटी से। और देखिए इतनी छोटी सी एज में कितनी सुंदर साधना आपके सामने। ये देखिए कितनी बढ़िया स्थिति है, बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे वी आकार बन गया हो पूरी तरह से। और बड़ी सहजता है रुकने में, पूरी तरह एड़ी आसन पर है, कहीं पर भी हिलडुल नहीं है, कंपन नहीं है। शानदार बेटा, बहुत ही बढ़िया। यहीं से आ जाएंगे पैरेलल, पूरा शरीर एक लाइन में लेकर आएं और सहजता से रुकें। अपने कंधों को मजबूत बनते हुए देखें। धीरे धीरे इसकी क्षमता को बढ़ाएं। अपनी व्यक्तिगत साधना में कम से कम एक मिनट आप रुक पाएं, ऐसा आपने प्रयास करना है। क्रम से लगाएंगे पहले घुटने, नाभि को संकुचित करते हुए वक्षस्थल, तत्पश्चात माथा। पंजे पीछे खड़े रहेंगे। धरती माँ की गोद में कितनी आनंद की अनुभूति। भूल जाइए अपने तनाव को, महसूस कीजिए विशेष शक्ति को। सहनशीलता का गुण हमारे अंदर समा रहा है। अनाहत चक्कर पर ध्यान हो इस वक्त, हृदय पर अच्छा प्रभाव आता है। आगे से धड़ को उठाएंगे सहजता से, कोई जल्दी नहीं करनी, कोई उतावलापन नहीं करना। कोशिश करें थाई का प्रेशर आसन पर हो, कमर का गर्दन का प्रेशर पीछे की ओर हो। पेट पर विशेष खिंचाव को महसूस करें। पेट की असंख्य नसनाड़ियां हमारी इस वक्त प्रभाव में हैं।
रीढ़ की सारी गोटियां प्रभाव में हैं। रुकिए रुकिए रुकिए, रुकने से ही लाभ होगा। मूलाधार चक्कर पर ध्यान हो इस वक्त आपका। मुस्कुराते हुए पीछे से धड़ को उठाएंगे बड़ी सहजता के साथ, बिना पंजों को हथेलियों को हिलाए। इसी अवस्था में फिर से एक बार एड़ी आसन पर, फिर से ठुड्डी कंठकूप में। वाह बेटा वाह, देखिए कितनी सुगमता के साथ कितना सुंदर प्रदर्शन। जरूर आप भी देखें। क्लास ख़त्म होने के बाद एक बार देखें इस वीडियो को। इस लिंक को अपने रिश्तेदारों के साथ, मित्रों के साथ शेयर करें। श्वास भरते हुए राइट पांव को दोनों थैलियों के मध्य ले आएं। कमर एक बार नीचे कर दीजिए, फिर से गर्दन को एक बार फिर से पीछे कर दीजिए। लीवर पर बहुत बढ़िया से दबाव बना हुआ है, आधा पेट खिंचा हुआ है, आधा पेट दबा हुआ है। दूसरी टांग भी लेकर आएंगे। घुटने को लेकिन सीधा कर लें। अब भुजाओं को कान के साथ लगा लें। माथे को घुटने के पास पहुंचाने की कोशिश करें। थाई की मांसपेशियों को टाइट करें। जो लोग रात को हल्का भोजन करते हैं, जल्दी भोजन करते हैं, उनकी ये स्थिति बढ़िया बनेगी। श्वास भरते हुए कमर को धीरे धीरे ले चलें ऊपर। फिर से एक बार पीछे की ओर दबाव बनाएंगे। कलाई को सीधा करके करेंगे जी। कंधे से लेकर नाखून तक भुजा बिल्कुल सीधी हो। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। श्वास छोड़ते हुए आ जाएंगे प्रणाम मुद्रा में। मन की आंखों से विशेष ऊर्जा महसूस करें। भगवान सूर्य का दिल से आभार व्यक्त करें। मुस्कुराते रहें।
बिना आँख खोले बंद आंखों में ही दोनों हाथ नीचे धीरे से आसन पर बैठें और शवासन में लेट जाएं। दोनों पांव में सुविधाजनक दूरी बनाएंगे। हाथों को शरीर से थोड़ा सा हटाकर रखेंगे। उंगलियों को अब बिल्कुल शिथिल छोड़ देंगे और मन की आंखों से पूरे शरीर का मानसिक अवलोकन करेंगे। अब जो आनंद, अब जो खुशी, अब जो सुकून मिल रहा है वो केवल और केवल महसूस कर सकते हैं मेरे सभी साधक साधिकाएं। शरीर के सारे अंग आपके प्रफुल्लित हैं, आनंदित हैं, उनकी खुशी को महसूस करें। बहुत ही प्यारा मौसम, इतनी सुंदर साधना, पक्षियों की मधुर ध्वनि को सुनने का प्रयास करें। आएंगे चेतन अवस्था में, दोनों भुजाओं को तानते हुए सर की ओर ले जाएं। एक बार दोनों भुजाओं को, पंजों को विपरीत दिशा में खींचें, लेट करके ताड़ासन। रुकें रुकें, सामान्य श्वास लेते रहें, लेकिन भुजाओं को, पंजों को विपरीत दिशा में खींचें। हल्का सा विश्राम लेंगे और यहां से करेंगे अब नावासन। क्षमता को ध्यान में रखकर करेंगे जी, जबरदस्ती बिल्कुल नहीं करेंगे। श्वास भरते हुए पांव हाथों की ओर आगे पीछे रोलिंग करना प्रारंभ कर दें। कोई झटका नहीं देंगे जी, अपनी क्षमता को ध्यान में रखकर करेंगे जी।
कोशिश करें पांव आपके हाथों की ओर जाकर जमीन को छुएं। जब आगे आएं भुजाओं को कान के साथ चिपकाकर माथा घुटने के निकट लेकर जाने का प्रयास करें। जब पांव पीछे जाएं तो श्वास भरते हुए करें। जब आगे उठें तो श्वास छोड़ते हुए उठें। आवर्ती को पूरा करते हुए बैठ जाएंगे। बैठ करके विश्राम, सामान्य श्वास, रिलैक्स। चलिए जी, गोमुख आसन का अभ्यास करेंगे। एड़ी पंजे मिलाएं, राइट पांव को लेफ्ट पांव के नीचे से ले जाकर एड़ी के ऊपर बैठ जाएं। लेफ्ट पांव को साइड में लिटा लें पांव के ऊपर से। बाईं भुजा कंधे के ऊपर से, दाईं भुजा बगल से। दोनों हाथ आपस में टच करने का प्रयास करें। गर्दन बिल्कुल सीधी, बाएं हाथ की कोहनी आकाश की ओर। ये देखिए जी, कितनी सहजता के साथ, कितना सुंदर अभ्यास, पूरे शरीर को एलाइन करने वाली क्रिया, हृदय को विशेष लाभ देने वाली क्रिया, शरीर को फ्लेक्सिबल बनाने वाली क्रिया। रुकेंगे अपनी क्षमता अनुसार, धीरे धीरे आएंगे वापिस। क्रिया को दूसरी ओर से करेंगे। लेफ्ट पांव को मोड़कर एड़ी को खड़ा करके बैठ जाएं। राइट पांव को साइड में लिटा दें। राइट हैंड को कंधे के ऊपर से लेकर जाएं, लेफ्ट हैंड को बगल से लेकर जाएं। पुनः बिल्कुल सहजता के साथ रुकें। पूर्ण स्थिति में ईश्वर का ध्यान करें। ये देखिए पीछे से उंगलियां कितनी आराम से आपस में क्लैंप कर रखी हैं हर्षिता ने। इस अवस्था में जब रुकते हैं तो गहरे लंबे श्वासों का अभ्यास करना चाहिए। अपनी व्यक्तिगत साधना में इस पोस्चर में आप तीन से चार मिनट तक बैठ सकते हैं जी।
धीरे धीरे आएंगे वापिस। पांव को सीधा करें, तनिक विश्राम लें। दोनों हाथ रखेंगे राइट साइड में, दोनों पांव एक साथ घुमाकर बाईं ओर से वज्रासन में आएंगे। वज्रासन किसी भी समय किया जाने वाला आसन, पाचन को बढ़िया बनाने वाला आसन, भोजन के उपरांत करने से विशेष लाभ देने वाला आसन। शशंक आसन करेंगे नॉर्मल भाग वन, पांव को मिलाकर रखेंगे, इसमें पांव नहीं खोलेंगे, दोनों भुजाओं को तानते हुए लेकर चलेंगे आकाश की ओर सामने से। खींचिए एक बार ऊपर भुजाओं को, भरिए गहरा लंबा श्वास और श्वास छोड़ते हुए कमर से धीरे धीरे आगे झुकें। कोशिश करें आपके हिप्स ना उठें, हथेलियां आसन पर, माथा भी आसन पर लगाने की कोशिश करें अथवा नासिका अथवा ठुड्डी लगाने का प्रयास करें। सामान्य श्वास में रुकें। वाह बेटी, बहुत ही बढ़िया। ये देखिए, बिल्कुल कमर अगर आप देखेंगे एकदम स्ट्रेट है जी। कितनी सहजता के साथ, कितना सुंदर प्रदर्शन। रुके यहाँ पर। शशंक आसन में ज़्यादा देर रुकने का लाभ है और रुका जा सकता है। मेरा व्यक्तिगत मानना है, अनुभव है, ये आसन से ज़्यादा ये प्रभु के प्रति किया जाने वाला प्रणाम समझिए आप। बिल्कुल सहजता से जैसे आप प्रभु के सामने दंडवत प्रणाम कर रहे हैं, प्रभु से आशीर्वाद ले रहे हैं। इस पोस्चर में व्यक्तिगत साधना में आप पाँच से सात मिनट आराम से रुक सकते हैं जी। लीवर पर, पैनक्रियाज पर, पेड़ू के अंगों पर विशेष प्रभाव आ रहा है जी। शारीरिक लाभ भी आपको मिल रहे हैं। और जब हम आगे झुकते हैं, प्रभु के चरणों में नतमस्तक होते हैं, हमारा गुस्सा, तनाव सब गायब हो जाता है।
श्वास भरते हुए धीरे धीरे कमर से आएंगे वापिस, भुजाएं कान के साथ रहेंगी। एक बार लंबाई देकर खींचेंगे ऊपर और फिर श्वास छोड़ते हुए बगल से भुजाओं को वापस लेकर आएंगे। यहीं से पेट के बल आ जाएंगे, शिथिल आसन दाईं ओर, दाईं टांग सीधी, दाईं भुजा सीधी, बाईं टांग बाईं भुजा मुड़ी हुई। भुजंग आसन, एड़ी पंजे मिलाएं, दोनों हथेलियां चेहरे के दाएं बाएं रखें, कोहनियां शरीर के साथ चिपका लें, माथा पृथ्वी पर, पीछे से पंजे मिले रहेंगे, लेटे रहेंगे, घुटने भी मिले रहेंगे। पूरी क्रिया के दौरान पीछे पांव की स्थिति जरा ना बिगड़े। शब्दों पर चलेंगे। अब धीरे से अपनी केवल गर्दन को हल्का सा मोड़ेंगे, ठुड्डी को आसन पर लगाएंगे। Very good. हाथ की स्थिति ऐसे रहेगी, भुजंग आसन है, इसमें हाथों पर भार ना आए, कोहनियों पर भार ना आए, पेड़ू को हमने प्रभावित करना है। अब धीरे से केवल गर्दन को उठाएं और पीछे की ओर करें, केवल गर्दन। अभी गर्दन पीछे से पीछे हो जाए। अब आपने इस स्थिति को मेंटेन करना है, गर्दन की स्थिति नहीं बिगाड़नी। अब अब बिना हथेलियों पर भार दिए धीरे धीरे आगे से वक्षस्थल को उठाएंगे, धीरे धीरे उठाएंगे। वजन हाथ पर नहीं आएगा जी, हल्की सी कोहनियां खुल जाएंगी। रुकिए रुकिए रुकिए। जैसे सांप अपना फन उठाता है ऐसे आप सोचिए, आगे से हम धड़ उठा रहे हैं, पीछे से बगैर पांव खोले। माथा आकाश की ओर हो, सहज भाव से रुकें। कोशिश करें पूरा वक्षस्थल हमारा उठ जाए। आने दें पेड़ू के ऊपर भार। सामान्य श्वास लेते रहें, छोड़ते रहें। रुकें रुकें रुकें। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत ही अच्छा। पूरी कमर हमारी प्रभाव में है, पूरा पेट हमारा प्रभाव में है, सर्वाइकल ठीक हो रहा है। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया जी, बहुत ही बढ़िया।
धीरे धीरे आराम आराम से आएंगे। पहले छाती आसन पर, फिर अपनी ठुड्डी को लगाएंगे बड़ी सहजता से, फिर माथा लगाएंगे। शिथिल आसन बाईं ओर, बाईं भुजा बाईं टांग सीधी, दाईं भुजा दाईं टांग मुड़ी हुई। हर आसन के बाद जब विश्राम देते हैं, अपने अंग, प्रभावित अंग की खुशी को देखिए और ईश्वर के प्रति आभार व्यक्त करें और प्रार्थना करें कि हे प्रभु, इसी प्रकार प्रतिदिन हमारी योग साधना चले, प्रतिदिन हमें आपसे आशीर्वाद मिले। एड़ी पंजे मिलाएंगे, राइट साइड में करवट लेकर पीठ के बल आ जाएंगे। थोड़ा सा सामान्य हो जाएं, आसन के मध्य में बिल्कुल रिलैक्स हो जाएं। पादोत्तान आसन, एड़ी पंजे मिलाएं, दोनों भुजाओं को तानते हुए पीछे लेकर जाएं। शब्दों पर चलेंगे, पहले इसकी सहायक क्रिया करेंगे। हाथ पीछे रहेंगे और दोनों एड़ियों को एक इंच ऊपर उठाकर हवा में आठ की काउंटिंग तक रुकेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, भुजाओं को खींचिए जी, सात, पंजे तानिए जी, आठ, धीरे से रखेंगे आराम से एड़ियों को आसन पर। इसी अवस्था में कंधे ढीले, पंजे ढीले, रिलैक्स। हाथों को भी ढीला छोड़ दें, पंजों को दाएं बाएं लुढ़का दें, बिल्कुल रिलैक्स। पुनः एक बार मन बनाएंगे, भुजाओं को, पांव को खींचेंगे विपरीत दिशा में, दोनों एड़ियां फिर से हवा में और श्वास भरते हुए राइट पांव लेफ्ट हैंड आकाश की ओर ले चलें। वाह बेटा वाह। दूसरी टांग हो सके हवा में रहे। ये देखिए जी हर्षिता को कितनी बढ़िया से स्थिति बना दी है। कलाई दोनों हाथों की सीधी है, पंजे दोनों पांव के तने हुए हैं। धीरे धीरे आएंगे वापिस, एड़ी से एड़ी मिलते ही लेफ्ट पांव राइट हैंड ऊपर। वाह बेटा बहुत बढ़िया।
छोटी आंत बड़ी आंत प्रभाव में है, मोटापा बड़ी जल्दी कम होगा। रुकिए रुकिए रुकिए, रुकने से ही लाभ होगा। धीरे धीरे आएंगे वापिस। एक बार एड़ियों को आराम से नीचे रख लें, थोड़ा सा हल्का सा विश्राम दे लें। पुनः मन बनाएं, पुनः भुजाओं को पंजों को खींचें, दोनों एड़ियों को फिर से एक बार हवा में उठाएं हल्का सा, और श्वास भरते हुए दोनों पांव दोनों हाथ एक सिमिट्री में आकाश की ओर। वेरी गुड बेटा। ये देखिए जी, आंख बंद करके रुकना, पेट पर होती हुई हलचल को महसूस करना। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया कर रहे हो, मजा आ गया। इतनी सुंदर साधना, और इतने दिनों से हमने आपका डेमो नहीं ले पाए हम। वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया कर रहे हो। ईश्वर का ध्यान करें और बड़े सहजता से रुकें। चेहरे पर रत्ती भर भी तनाव ना हो, केवल मुस्कुराहट। धीरे धीरे आएंगे वापिस, आराम आराम से। पाँव के रखने की आवाज़ नहीं आएगी। हाथों को आगे ले लें, रिलैक्स। पाँव में थोड़ी दूरी बना लें, सामान्य श्वास। अब आज का आखिरी आसन करेंगे जी, हर्षिता के साथ। इसी आसन का विपरीत आसन करेंगे, सेतुबंध आसन करेंगे। दोनों पांव को इकट्ठा मोड़ेंगे, दोनों हाथों से टखनों को पकड़ेंगे और श्वास भरते हुए मध्य भाग धीरे धीरे ऊपर उठाएंगे। पहले हिप्स उठेंगे, फिर कमर उठेगी, फिर उसके बाद वक्षस्थल उठेगा। कोशिश करें बेंच नुमा आकृति बन जाए मेरे शरीर की, इसलिए चेस्ट को उठाने का ज़्यादा प्रयास करें। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। रुकिए रुकिए रुकिए, सामान्य श्वास में रुकें। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत अच्छा कर रहे हो। विशेष लाभ मिल रहे हैं जी हमारे को। महिलाओं के लिए तो विशेष लाभकारी है, थायराइड ग्रंथियां प्रभाव में है। धीरे धीरे आराम से सहजता से आएंगे वापिस, बिल्कुल आराम आराम से। कभी भी जल्दी नहीं करें, एकदम से ना छोड़ें शरीर को। पाँव को सीधा कर दें, रिलैक्स। शवासन।
दोनों पाँव में एक से डेढ़ फीट की, सवा फीट की दूरी। हथेली शरीर से थोड़ा सा हटाकर रखें। उंगलियों को बिल्कुल शिथिल छोड़ दें। माथा आकाश की ओर हो। मन की आंखों से सुंदर शरीर का मानसिक अवलोकन। पांव से सर की ओर मानसिक यात्रा। मुस्कुराते हुए ऐसा महसूस करें मेरे सारे अंग बिल्कुल स्वस्थ हैं। जो थोड़े बहुत कहीं दोष थे, कहीं पे कोई परेशानी थी, योग से जुड़ने के बाद वो सारे दोष मेरे दूर हो रहे हैं। प्रभु की इस सुंदर प्रकृति के साथ जुड़ जाएं। ठंडी ठंडी हवा का स्पर्श, नीला आसमान, धरती माँ की गोद, पक्षियों का मधुर कलरव। मन में संकल्प करें, प्रभु कृपा से प्रतिदिन जुड़ेंगे, समय पर जुड़ेंगे, नए साधकों को भी जोड़ने का प्रयास करेंगे। इस ईश्वर के कार्य में जरूर हमारा भी योगदान होगा। मुस्कुराते हुए चेतन अवस्था, दोनों पांव मिलाएं, अपने राइट साइड में करवट लें और उठ करके बैठ जाएं। सामान्य श्वास, पद्मासन अगर लगा पाएं जरूर लगाएं, नहीं लगे अर्ध पद्मासन लगाए अथवा सुविधा के हिसाब से नीचे बैठें अथवा चेयर पर बैठें। हर्षिता आज हमारे साथ है, जो साधक बाद में जुड़े हैं उनकी जानकारी के लिए। स्टूडेंट है, परिवार योग से जुड़ा हुआ है।
योग में इनकी विशेष रुचि आपको नजर आ रही होगी। कितनी सुंदर फ्लेक्सिबिलिटी, कितनी दक्षता इनकी आसन में। आइए हर्षिता के साथ हम भी हर्षित हों और मस्ती भरी हंसी प्रारंभ करेंगे। आँख खोल कर करेंगे। <laughs> अंतिम आवर्ती। शांत शांत भाव से बैठे अब। अब आंखें बंद कर लीजिए। 6:45 तक हमारी क्लास होती है। अब कोशिश करें पूरी क्लास तक हम बैठे रहें, जुड़े रहें। आंख बंद रहे, कमर गर्दन सीधी रहे। सबका चेहरा खिला हुआ है। लगातार ये मुस्कुराहट, ये प्रसन्नता आपके चेहरे पर बनी रहे। कुछ पल अपने श्वासों को देखिए। ईश्वर के दिए हुए इन सुंदर श्वासों को देखिए। हर श्वास में प्राण शक्ति को महसूस करें, ऊर्जा को महसूस करें। दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में हों। पहले हम कुछ सशक्त प्राणायाम करेंगे जिसमें हमें विशेष ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी। जो बुजुर्ग साथी हों, जिनका हालिया कोई ऑपरेशन हुआ हो, वो सशक्त प्राणायाम ना करके बिल्कुल सहज प्राणायाम करेंगे। पहली क्रिया करेंगे हम भस्त्रिका प्राणायाम। एक मिनट का अभ्यास करेंगे बस। दोनों हाथ पलटकर घुटनों पर रखें। लगातार रीढ़ गर्दन सीधी रहे। मूल बंद लगाकर करेंगे इस क्रिया को। नए साधकों की जानकारी के लिए निष्कासन अंगों को अंदर की ओर खींच लेना, सिकोड़ लेना मूल बंद कहलाता है।
शक्ति लगाते हुए श्वास को भरेंगे, शक्ति लगाते हुए श्वास को छोड़ेंगे। शुरू करें। एक ही बार में अधिकाधिक श्वास बाहर निकालें। आवर्ती को पूर्ण करें। सहज भाव से रुक जाएं। आंखें बंद है। सुंदर प्रभाव को महसूस करें। सर्दियों में की जाने वाली क्रिया है ये। सर्दियों में इसका हम रूटीन में अभ्यास करवाते हैं पाँच से सात मिनट, कई बार दस मिनट तक भी, इसके चार चरणों में। लेकिन अभी क्योंकि सर्दियां नहीं है, लेकिन कोरोना से बचने के लिए बहुत ही बढ़िया, इसलिए केवल एक मिनट इसका अभ्यास करते हैं हम प्रतिदिन। मुस्कुराते रहिए, लगातार कमर गर्दन को सीधा रख के रुकिए। सामान्य श्वास हो जाए तभी हमने दूसरा प्राणायाम करना है। कपाल भाती प्राणायाम। फिर से हाथों को पलटकर घुटनों पर ही रखा हुआ है, वहीं पर रहने दें। अभी हमने भरने में शक्ति लगाई, छोड़ने में शक्ति लगाई। कपाल भाती में छोड़ने में शक्ति लगेगी, भरने में बिल्कुल भी नहीं लगेगी। केवल आराम से अपने आप श्वास भरने का इंतजार करेंगे। मूल बंध तो इस प्राणायाम में भी लगा रहेगा, बल्कि मान के चलिए जितने भी प्राणायाम हम करते हैं सब में मूल बंध लगाकर ही करें अगर संभव हो तो। आनंद पूर्वक धीरे धीरे श्वास को बाहर निकालें, धीरे धीरे सने सने श्वास को भरें मूल बंध, और शक्ति लगाकर दोनों नासिकाओं से श्वास को बाहर फेंकें। नेचुरल रूप से भरने का इंतजार करें, दो सेकंड, तीन सेकंड। जैसे ही श्वास भर जाए पुनः शक्ति लगाएं, बाहर फेंकें।
भरने की आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आएगी, छोड़ने की आवाज़ अवश्य आएगी। केवल और केवल पेट की मूवमेंट हो, बाकी शरीर स्थिर रहे। श्वास को इतने झटके से भी ना छोड़ें कि चेहरे के ऊपर तनाव लगे, चेहरे की आकृति बिगड़ जाए, ऐसा ना करें जी। अधिकाधिक श्वास को बाहर निकालें, बाह्य कुंभक में रुक जाएं। जब ना रुका जाए धीरे धीरे श्वास भरें, आंतरिक कुंभक में भी रुकें। बाह्य कुंभक का मतलब श्वास को बाहर रोक देना, आंतरिक कुंभक का मतलब श्वास को अधिकाधिक भर के अंदर रोक देना। कुंभक खोलते हुए शांत शांत अवस्था। बहुत अच्छा लग रहा है जी आप सबकी मुस्कुराहट को देखकर। पूरा दिन आप यूं ही मुस्कुराते रहिए। अनुलोम विलोम प्राणायाम। बायां हाथ ज्ञान मुद्रा में रख लें, लेफ्ट हैंड को राइट हैंड को उठाकर प्राणायाम मुद्रा बनाएं। अंगूठे को रखें दाईं नासिका पर, आगे की दोनों उंगलियां मोड़कर अंगूठे के मूल पर लगाएं। अनामिका को रखें बाईं नासिका पर। अनामिका को हटाते हुए बाईं ओर से लेफ्ट साइड से धीरे धीरे श्वास को भरिए, बिना आवाज किए श्वास को भरिए। अंगूठे को हटाकर राइट साइड से श्वास को बाहर कीजिए। अब राइट साइड से श्वास को भरिए, लेफ्ट साइड से श्वास को बाहर कीजिए। ना श्वास भरने की आवाज आए, ना श्वास छोड़ने की आवाज आए।
मुस्कुराते हुए सुंदर आवृत्तियों को रिपीट करते जाएं। क्रिया के दौरान दो तीन बातों का विशेष ध्यान रखिए। उन बातों का ध्यान रखेंगे, इस प्राणायाम में आपको और अधिक लाभ प्राप्त होंगे। पहली जो चीज़ ध्यान रखनी है, श्वास को इतना धीरे भरना और छोड़ना है कि श्वास के छोड़ने की, भरने की आवाज़ आपको स्वयं भी ना सुनाई दे। इतनी धीरे आपने इस श्वास की क्रिया को करना है। दूसरी बात ध्यान रखने योग्य है, श्वास का अनुपात बराबर हो, समय बराबर लगे। जितना समय श्वास को भरने में लगाएं, उतना ही समय श्वास को छोड़ने में भी लगाएं। इसके लिए क्योंकि आंखें बंद है, समय नहीं देख पाएंगे, तो मन ही मन काउंटिंग का सहारा लें। पाँच की काउंटिंग में अगर श्वास भरा तो पाँच की काउंटिंग में श्वास को बाहर करें। इस काउंटिंग को कम या ज़्यादा किया जा सकता है अपनी सुविधा के हिसाब से, क्षमता के हिसाब से। और एक और विशेष बात आपने ध्यान रखनी है, पूरी कंसंट्रेशन, पूरी एकाग्रता, पूरा फोकस आपका आते जाते श्वासों पर हो। मन की आंखों से उस श्वास को महसूस करना है, आपने देखना है। इन तीनों बातों का ध्यान रखते हुए सुंदर आवृत्तियों को करते जाएं। इस प्राणायाम के इतने अधिक लाभ जिनको शब्दों में नहीं बताया जा सकता। सबसे बड़ा लाभ जो आज के समय की सबसे ज़्यादा जरूरत, हमारी इम्यूनिटी को कई गुना बढ़ा देता है ये प्राणायाम।
रोगों से लड़ने की जो क्षमता है हमारी प्रतिरोधात्मक शक्ति, वो बढ़ रही है इसके करने से। बीपी, तनाव, अनिद्रा रोग, शुगर, इन सबसे छुटकारा दिलाता है ये प्राणायाम। करना लेकिन पूरी श्रद्धा के साथ, पूरी तत्परता के साथ, पूरी एकाग्रता के साथ। मुस्कुराते हुए करिए, रीढ़ गर्दन को सीधा रखकर करिए। आज हमारे साथ हर्षिता बिटिया कितना सुंदर प्रदर्शन दे रही है, इतना अच्छा लग रहा है मुझे। हमारे बच्चे केवल पढ़ाई में नहीं, उनका योग में आध्यात्म की ओर भी पूरा फोकस है। बाईं ओर से श्वास को निकालते हुए अपनी क्रिया को विश्राम देंगे। हमने शुरू किया था श्वास भरने भरते हुए लेफ्ट साइड से और समाप्त भी करेंगे श्वास छोड़ते हुए लेफ्ट साइड से। दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में आ गए। कुछ पल के लिए इसका मानसिक अवलोकन करें, देखें अपनी मन स्थिति को, सुंदर प्रभाव को, सुंदर आनंद को। हल्की हल्की मुस्कान बहुत ही प्यारी लगती हुई। आइए अब उस परम पिता परमेश्वर का ध्यान करें, उस ईश्वर का ध्यान करें। आज का अंतिम पड़ाव, दोनों हाथ या तो ज्ञान मुद्रा में रहे या ब्रह्मांजलि मुद्रा में रख सकते हैं। अपनी नाभि के निकट बाईं हथेली के ऊपर दाईं हथेली और बड़ी सहजता के साथ बड़ी आरामदायक स्थिति में रखें।
आइए उस प्रभु के प्यारे नाम का उच्चारण करें। मिलकर ओम ध्वनि का सब लोग साथ देंगे। जब ओम ध्वनि करें, बड़े दिल से तड़फते हुए उस प्रभु को पुकारना है। जितने प्रेम से पुकारेंगे, जितनी श्रद्धा के साथ, विश्वास के साथ पुकारेंगे, प्रभु दौड़ कर आएंगे, हमें अपनी गोद में लेंगे। सभी साथ देंगे, आवाज से आवाज मिलाकर साथ देंगे। भरिए श्वास।
शांत शांत अवस्था, मन ही मन ओम का जाप चलता रहे, ऐसा प्रतीत हो चारों दिशाओं में ओम की मधुर ध्वनि, ओम का सुंदर गुंजायमान, ओम की वाइब्रेशंस को, ओम की ऊर्जा को महसूस कीजिए। बिल्कुल शांत भाव से बैठ अब एक मिनट उस प्रभु के ध्यान में खो जाए। वो प्रभु जिसने हमें जीवन दिया, जिनकी कृपा से ये श्वासें चल रही है, सुंदर परिवार दिया, सुंदर योग साधना के साथ जोड़ा हमें। महसूस कीजिए उस प्रभु का साथ।
कीजिए प्रभु से बातें, खो जाएं एक मिनट के लिए, मेरी भी आवाज़ नहीं आएगी। प्रभु का हाथ अपने सर पर महसूस कीजिए। विशेष सुकून को, विशेष शांति को, विशेष खुशी को महसूस करें। आनंद ही आनंद, शांति ही शांति। हे प्रभु, प्रतिदिन हमें आपसे जुड़ें, इसी प्रकार आप हमारा हाथ पकड़कर हमें चलाते रहें, हमें इस सन्मार्ग पर सदैव बनाकर रखें प्रभु। बार बार यही प्रार्थना, यही विनती। प्रभु का आशीर्वाद मिला। आइए आज की कक्षा को विश्राम देते हैं। एक लंबी ओम ध्वनि होगी, शांति पाठ करेंगे, बंद आंखों में करेंगे। ओम ध्वनि के लिए गहरा लंबा श्वास लीजिए। शांति अंतरिक्ष शांति पृथिवी शांतिरापा शांतिरोषधया शांति वनस्पतया शांतिर्विश्वे देवा शांतिर्ब्रह्म शांति सर्वगं शांति शांतिरेव शांति श्यामा शांतिरेधि। ॐ शांति शांति शांति। बंद आंखों में मुस्कुराते हुए अपने दोनों हाथों को आपस में रगड़ेंगे, आंखें नहीं खोलेंगे अभी। विशेष आध्यात्मिक ऊर्जा उत्पन्न हुई, इसे अपने पूरे शरीर पर, मुखमंडल पर धारण करेंगे और बड़ी धीरे से, बहुत आराम आराम से अपनी आंखें खोलेंगे। जिन साधकों के पास टाइम हो वो कुछ देर के लिए और प्रभु के ध्यान में खोए रहें। आज की कक्षा को यही विश्राम। सभी साधकों का आप जुड़े रहे हमारे साथ, बहुत बहुत धन्यवाद। और हर्षिता बिटिया का तो बहुत ही विशेष विशेष धन्यवाद। भगवान इसको इसी प्रकार योग से जोड़ के रखे, पढ़ाई में भी और भी जो इसकी इच्छाएं हैं, जो गोल हैं, वो ये पूरा करे। पूरा परिवार इनका योग से जुड़ा रहे। इसके माता पिता को विशेष धन्यवाद। आगे भी ये हमारे साथ जुड़ती रहेंगी, आगे भी हमारे साथ इसी प्रकार कम से कम हफ्ते में एक बार डेमो जरूर दें, ऐसी हम कोशिश करेंगे, आशा रखेंगे। सभी अधिकारियों का विशेष धन्यवाद जो इसी प्रकार हमारा साथ दे रहे हैं। तो आज की कक्षा को विश्राम देते हैं। आप सबका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। किसी त्रुटि के लिए क्षमा के लिए क्षमा मांगते हैं। कल ठीक साढ़े पाँच बजे फिर से मिलेंगे जी। धन्यवाद।